योगासन की विशे में जैसा कि हम लोगों ने पिछली पक्षा में योगासन की विशे में कुछ बातें की आज हम लोगों को इसको थड़ावर विस्तार से समझना है एक जो बड़ी मुख्य बात है हुआ ये है कि योगासन वियायाम से अलग होते हैं योगासन इस तरह की शारीरिक गतियां होती है या इस्तितियां होती है जिनके द्वारा जागरूपता, इस्थिर्ता, एक कागर्ता और सहज़ता का विकास होता है जवकि वियायाम से किसी शारीरिक अंग विशेश का एक ऐसा अभ्यास होता है जिसमें कि ये तत्तु प्राया समाहित नहीं होते हैं शरीर के विविध अंगों को विविध अंगों को तनाव दिया जाता है बात और हम लोगों ने पढ़ रखी है कि आशन करने से शेश कर परानुकंपी इसनायूतंत्र सक्री हो जाता है जवकि इसे सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम अनुकंपी इसनायूतंत्र सक्री होता है जिसके कारण योगासन करने पर स्वास की गती घट जाती है शरीर के तापमान में कमी आती है और शरीर के संपूर्ण तंत्र को आराम मिलता है किन्तु व्यायाम करने पर स्वास की गती रक्त की गती बढ़ जाती है और व्यायाम करने के बाद में कई बार ठकावट की अनुभूती होती है इसी कारण आशनों का प्रभाव आंतरिक अंगों को पुस्टी देने वाला और उनकी संराजनात्मक तथा क्रियात्मक तक्रियाओं को सक्षम बनाने वाला होता है सक्षम बनाने वाला होता है